Hello students, welcome to layer 3 education. आज यहाँ पर हम सीडीपी के कुछ क्वेश्चन कंप्लीट करने जा रहे हैं। ये आपका मॉक टेस्ट है जिसके अंदर एमपीपीबी में जितने भी एग्जाम्स होती है सीडीपी के जहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो ही सारी यहाँ पर प्रिपरेशन कर रहे हैं, क्योंकि मैंने आपका जो सारा सिलेबस है वो कंप्लीट करवा दिया है। 45 डेज़ के कोर्स में सिलेबस ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। ठीक है, मॉक टेस्ट हम ऑलरेडी लगा चुके हैं, प्रैक्टिस पेपर्स आपको मिल चुके हैं। तो बस अब हमारी प्रिपरेशन है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा एमपीपीबी जिस तरीके के क्वेश्चन पूछता है उन क्वेश्चन को कंप्लीट कर लें। ठीक है, तो यदि आपने कोर्स में इनरोल नहीं किया है तो अभी भी आपके पास समय है, आप उस कोर्स के अंदर इनरोल कर सकते हैं, सारा सिलेबस पढ़ सकते हैं। उसके बाद सिर्फ हमारे पास एक ही काम होगा और वो होगा प्रैक्टिस करना। ठीक है, तो आप चाहें तो कोर्स में इनरोल कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में सारी डिटेल दी गई है, आप वहां जाकर सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं। ठीक है, और कोई भी डाउट आता है तो आप हमारी टीम से व्हाट्सएप से या फिर कॉल करके कांटेक्ट कर सकते हैं। तो अभी यहाँ पर बात की गई है पहला क्वेश्चन जैसा आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, A person's IQ is initially represented by ratio of a person age uh, divided by his or age. Hindi में मैं यहाँ पर पढ़ देती हूँ। किसी व्यक्ति का बुद्धि लब्धि यानी कि जो आईक्यू है को शुरू में उसकी ब्लैंक आयु से विभाजित कर उस व्यक्ति की आयु का अनुपात दर्शाया जाता है। तो आपसे क्या पूछा गया, बेसिक सी चीज़ आप देखो, आईक्यू लेवल बुद्धि लब्धि की यहाँ पर बात की गई है। ठीक है, तो अब आपको आईक्यू लेवल का फॉर्मूला, बुद्धि लब्धि का फॉर्मूला पता होना चाहिए। बुद्धि लब्धि का फॉर्मूला क्या होता है, मानसिक आयु, शॉर्ट में मैंने यहाँ पर लिखा है मानसिक से मानसिक आयु अपॉन में वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड, ऐसे हम परसेंटेज में दर्शा सकते हैं। एक बार और मैं लिख देती हूँ, मानसिक आयु अपॉन में वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड। अब आप देखो कि मानसिक आयु अपॉन में वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड हमने किया तो बुद्धि लब्धि आईक्यू लेवल निकल कर आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपको क्या फील करना होगा, मानसिक आयु, ठीक है, और वास्तविक यानी कि कालानुक्रमित आयु, जो आयु चल रही है, रियल एज जो है वो वाली। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, मेंटल और क्रोनोलॉजिकल एज, मानसिक आयु अपॉन में वास्तविक आयु। ये चीज़ क्लियर हो गई। अब एक कोई एक दो क्वेश्चन करके देख लेते हैं, तो हो सकता है कभी एग्जाम में, अब आपके एग्जाम में कोई क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि एक व्यक्ति जो है, कुछ हम क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट करेंगे अभी। देखो, अब आपको फॉर्मूला तो पता चल गया है कि फॉर्मूला क्या है, मानसिक आयु अपॉन में वास्तविक आयु। ठीक है, अब क्वेश्चन में दिया हुआ है कि एक व्यक्ति की मानसिक आयु हम मान लेते हैं, मानसिक आयु मान ले दस साल है, लेकिन उसकी जो वास्तविक आयु क्रोनोलॉजिकल एज जो है, कालानुक्रमित आयु है, वो कितनी है, बीस साल है। तो बताइए उस व्यक्ति का आईक्यू लेवल, बुद्धि लब्धि कितनी होगी। तो आप क्या करेंगे, मानसिक आयु अपॉन में वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड कर देंगे। ठीक है, तो अब आपको यहाँ पर कितना मिलेगा, पचास मिलेगा। पचास तो आईक्यू लेवल बहुत कम होता है, मन, मतलब कि व्यक्ति के जो आईक्यू लेवल जो है, बुद्धि लब्धि जो है, उसका विकास नहीं हुआ है। तो आप ऐसे देखो, आप नॉर्मल इसको रियल लाइफ से कनेक्ट करके देखो, एक व्यक्ति जो है वो बीस साल का है। ठीक है, यहाँ पर देखते हैं अपन, एक व्यक्ति 20 साल का है, मतलब उसकी आयु 20 साल का वो बच्चा है, किशोरावस्था में चल रहा है, लेकिन उसका बिहेवियर 10 साल के बच्चों जैसा है। 10 साल के बच्चों जैसा कैसा चॉकलेट के लिए रो रहा है और छोटी-छोटी बातों पे झगड़ा कर रहा है, मतलब जैसे एक बाल्यावस्था में एक बच्चा बिहेव करता है आप सभी जानते हैं। तो हमसे पूछा गया है कि उस व्यक्ति का आईक्यू लेवल क्या होगा, तो हमने कैलकुलेट करके देखा तो पता चला कि आईक्यू लेवल कम है। और यदि हमको बोल दिया जाए, हमको एक सामने एक बच्चा रखा हुआ है, मतलब बच्चा है, उसका एज तो है 20 साल का, इतना बड़ा दिख रहा है, लेकिन बच्चों जैसे रो रहा है, बच्चों जैसे बिहेव कर रहा है, तो हम समझ जाएंगे कि इसका जो मानसिक विकास है वो नहीं हुआ है, मतलब कि उसका आईक्यू लेवल कम होगा। ठीक है, तो मानसिक आयु कम होती है और वास्तविक आयु ज़्यादा होती है, तो बच्चे का आईक्यू लेवल कम होता है। अब इसी क्वेश्चन को अपन कुछ टर्न करके देखते हैं। एक बच्चे की मानसिक आयु तो 40 साल है, लेकिन वास्तविक आयु उसकी 20 साल है। ठीक है, या फिर ये बहुत ज़्यादा भी हो जाएगा। एक और इसी तरीके का एक क्वेश्चन लेते हैं। यदि किसी व्यक्ति की मानसिक आयु अपन मान लेते हैं 15 साल है, लेकिन उसकी वास्तविक आयु 10 साल है। अब इसको अपनी लैंग्वेज में समझो कि एक 10 साल का बच्चा जो है 15 साल के बच्चे का क्वेश्चन का आंसर कर रहा है, मतलब 10 साल का एक बच्चा जो है मान लो सिक्स्थ क्लास में पढ़ रहा है, फिफ्थ सिक्स्थ क्लास में पढ़ रहा है, लेकिन वो नाइन्थ क्लास के बच्चों के जितने भी क्वेश्चन होते हैं, जैसे कि मैथ्स का कोई क्वेश्चन हो गया, कोई भी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन हो गया फिजिक्स केमिस्ट्री का, तो उसको भी सॉल्व कर पा रहा है, तो आप उसका आईक्यू लेवल बताओ, तब आप ऐसे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उसका आईक्यू लेवल बहुत अच्छा होगा। बहुत अच्छा कैसे होगा कि हमने देखा था कि 50 ये जो 70 तक रहता है ये तो कम रहता है, 70 से ऊपर जो होते हैं ना वो आईक्यू लेवल अच्छे होते हैं। तो अभी अपन फॉर्मूला लगाकर क्रॉस चेक भी कर लेते हैं कि सही बात क्या है। तो यहाँ पर देखो हमने क्या देखा था, मानसिक आयु अपॉन में वास्तविक आयु इंटू हंड्रेड हमको करना है। तो मानसिक आयु कितनी बोली थी अभी, 15 अपॉन में वास्तविक आयु कितनी मानी थी हमने, 10। ठीक है, 10 साल का बच्चा 15 साल के बच्चे के क्वेश्चन का आंसर कर पा रहा है, तो बताओ कि आयु कितनी होगी। तो आप निकाल लो कि ये जो आईक्यू लेवल है, बुद्धि लब्धि है, कितना हो जाएगा, 150 हो जाएगा। मतलब बच्चा कैसा है, प्रतिभावान है। समझे आप इस चीज़ को कि ये चीज़ क्या बताना चाहती है। आईक्यू लेवल हम ऐसे निकाल सकते हैं जैसे कि आपने तारे ज़मीं पर मूवी देखी होगी ना, उसके अंदर वो छोटा बच्चा रहता है, वो बड़ी बड़ी क्लास के क्वेश्चन के आंसर कर लेता है, तो वो क्या है, बच्चा जो है वो प्रतिभावान है, है ना। ऐसे करके अपन सारी आयु निकाल सकते हैं। कोई भी ले लो, मानसिक आयु कम ले हो गया आप तो आपको पता चल गया कि क्या होगा। ठीक है, वास्तविक आयु को आप ज़्यादा ले लो, मतलब कि वास्तविक आयु ज़्यादा है लेकिन मानसिक आयु कम है, मतलब कि बुद्धि लब्धि जो है आईक्यू लेवल कम होगा। लेकिन यदि 10 साल का जो बच्चा है, 10 साल का बच्चा 20 साल के बच्चे के क्वेश्चन का आंसर भी कर रहा है, तो ऑब्वियस सी बात है कि उस बच्चे का आईक्यू लेवल, उस बच्चे का बुद्धि लब्धि अधिक होगा। ठीक है, अब जब हमारी लाइव क्लास रहेगी उसके अंदर हम इसके कुछ क्वेश्चन डिस्कस कर लेंगे, तो साथ के साथ वहाँ पर आपके जितने भी डाउट हैं वो भी हम लोग सॉल्व कर लेंगे। चलिए अभी नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पर बात करते हैं। तो इसका आंसर यहाँ पर मेंटल और कालानुक्रमित होगा, है ना, मानसिक आयु अपॉन में वास्तविक आयु। अगला क्वेश्चन देखिए, हृदय विकार के साथ कौन सी आनुवांशिक समस्या आती है? हृदय विकार यानी कि जो हार्ट डिफेक्ट्स होते हैं उसके साथ कौन सी आनुवांशिक समस्याएं जो पीढ़ी दर पीढ़ी स्थानांतरित होती रहती है, तो वो है डाउन सिंड्रोम। ठीक है, राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? डाउन सिंड्रोम होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी, निम्नलिखित में से किस आयु सीमा को प्रारंभिक बचपन माना जाता है? बाल्यावस्था नहीं बोला, इसने बोला है अर्ली चाइल्डहुड या फिर प्रारंभिक बचपन माना जाता है। अब आप ऑप्शन देखो, इसके ऑप्शन क्या दिए हुए हैं, सात से ग्यारह, जन्म से दो वर्ष, तीन से बारह और दो से छः वर्ष। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? दो से छः वर्ष, क्योंकि हम शैशव अवस्था को नॉर्मली जीरो से पाँच वर्ष मानते हैं, लेकिन उसमें क्या होता है, बच्चे का जो अर्ली चाइल्डहुड लाइफ जो होती है, मतलब प्रारंभिक बचपन की जो अवस्था होती है वो स्टार्ट हो जाती है। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? दो से छः वर्ष, क्योंकि आपने देखा है कि बच्चा यहाँ पर खिलौनों से खेलने लग जाता है और थोड़ा बहुत उसको चीज़ें समझ आने लग जाती है, संवेग जो उसके थोड़े कांस्टेंट होने लग जाते हैं। तो दो से छः वर्ष की अवस्था को अपन अर्ली चाइल्डहुड स्टेज बोल सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, देखो ये कंडीशनल क्वेश्चन है, ये आपको अच्छे से समझना पड़ेगा। वर्तमान में पहने जा रहे जूते, ठीक है, वर्तमान में पहने जा रहे जूते की एक नई जोड़ी से जूते काटने का दर्द किस प्रकार का एक उदाहरण है? मेमोरी से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। तो यहाँ पर आपको एक हिंट मिल रही है, क्योंकि प्रीवियस हमने एक मॉक टेस्ट लगाया था ना, और आज हम ये मॉक टेस्ट लगा रहे हैं। पहला मॉक टेस्ट और दूसरा मॉक टेस्ट दोनों में ही मेमोरी के क्वेश्चन है, और इस मॉक टेस्ट में आपको दो क्वेश्चन देखने को मिलेंगे मेमोरी से। तो यदि आप ये सिलेबस में देख रहे हैं कि मेमोरी हमारे जो है टॉपिक में नहीं है, तो वो पूरा इसके अंदर आता है। ये किसके अंदर आती है जो आप बोलते हैं कि ये सिलेबस में नहीं है चीज़ें, ये आता है आपका वृद्धि और विकास, जो आपका पहला चैप्टर है ना उसके अंदर आती है ये सारी चीज़ें। अब कैसे कि मेमोरी भी तो आपकी वृद्धि से रिलेटेड, आपका शारीरिक विकास हो रहा है, मेंटल डेवलपमेंट हो रहा है, तो उसमें आपका जो मेमोरी है, आपकी याददाश्त है, उसका विकास किस तरीके से हो रहा है, तो ये चीज़ें वहाँ पर आती है। तो फिर हम ऐसे कंफ्यूज हो जाते हैं कि आउट ऑफ सिलेबस पेपर आ गया था, नहीं, पेपर थोड़ा सा डीप में आ गया था, ऐसा हम बोल सकते हैं। तो हमसे क्या पूछा गया था, वर्तमान में पहने जा रहे जूते की एक नई जोड़ी से जूते के काटने का दर्द किसका एक उदाहरण है? मतलब आप जब भी नए जूते पहनते हैं तो आपको लगता है ना कि हमारे पैर में छाले हो जाएंगे, नए नए जूते हैं, इस तरीके से। तो वो आपसे पूछा गया है कि ये किस प्रकार की मेमोरी, ये जो मेमोरी आपको जवाब दे रही है ना कि आप नए जूते पहनोगे तो आपके पैर में छाले पड़ जाएंगे, सॉक्स पहन के पहन लो, या फिर इस तरीके से कि ज़्यादा चलना है तो वहाँ पर नए जूते मत पहनो, ठीक है, कंफर्टेबल जूते पहनो, यूज़ किए हुए जूते पहनो। तो ये कौन सी मेमोरी है जो इस प्रकार का आंसर करती है आपकी? लॉन्ग टर्म मेमोरी, प्रासंगिक मेमोरी, तत्काल मेमोरी या फिर संवेदना मेमोरी। तो ये मेमोरी होती है हमारी इमीडिएट मेमोरी, जो हमको सडन आंसर करती है। जैसे आपने नए जूते खरीदे, आपके दिमाग में पहली चीज़ क्या आएगी कि नए जूते मैं खरीद रहा हूँ तो मैं इसको एकदम से तो नहीं पहन पाऊंगा। जैसे आपको एक दो किलोमीटर पैदल चलना हुआ तो आप एकदम से नए जूते, नए सैंडल वगैरह वहाँ पर नहीं पहन सकते। तो ये जिस मेमोरी ने जवाब दिया वो मेमोरी आपकी कहलाएगी तत्काल मेमोरी। ठीक है, तो अब हमने एक डिसाइड किया है कि हम आपका एक सेशन लेंगे जिसके अंदर आपको पूरा मेमोरी पढ़ाया जाएगा, क्योंकि वर्किंग मेमोरी इसके अंदर आती है, जो आपने कल देखा था कि long term memory, short term memory, एक क्वेश्चन वो पूछा हुआ था। तो वो सारी चीज़ें भी अभी जो हमारा नेक्स्ट सेशन होगा जहाँ पर हम थ्योरी पार्ट डिस्कस करेंगे उसके अंदर सारी चीज़ों को डिस्कस कर लेंगे, क्योंकि आपसे यहाँ पर दीर्घकालीन मेमोरी, जैसे कि कुछ कंडीशनल चीज़ें पूछी जा सकती है, जैसे कि आप फ़ोन डायरेक्टरी से किसी भी व्यक्ति के नंबर को याद कर रहे हैं तो ये कौन सी, ये चीज़ें कौन सी मेमोरी में स्टोर होगी, ठीक है, इस तरीके से। तो बहुत सारे कंडीशनल क्वेश्चन बनते हैं, तो उनको हम हमारा जो नेक्स्ट सेशन होगा उसके अंदर डिस्कस कर लेंगे। लेकिन अभी जो बात की गई थी कि आपकी मेमोरी में इस प्रकार के आंसर आ रहे हैं, तो ये कौन सा प्रभाव होगा आपका तत्मा, तत्काल स्मृति यानी कि इमीडिएट मेमोरी का प्रभाव होगा। आगे बात करते हैं, क्वेश्चन पढ़िएगा, पारिस्थितिकी प्रणाली सिद्धांत जो मूल रूप से उरी ब्रोफेन बैनर द्वारा तैयार किया गया है, चार प्रकार के नेस्टेड प्रणालियों को, चार प्रकार के नेस्टेड पर्यावरण प्रणालियों को निर्दिष्ट करता है, इसे क्या कहा जाता है? मतलब पारिस्थितिकी प्रणाली का एक सिद्धांत उन्होंने एक नेस्टेड संरचना बताई है, किसने? ब्रोफेन ब्रैनर ने, उरी ब्रोफेन बैनर ने एक नेस्टेड मतलब कि पूरी एक सर्कल में नेस्टेड की एक संरचना बताई है, तो उस प्रणाली को क्या कहा जाएगा? प्रभावशाली अवधारणा, मानव विकास, मानव पारिस्थितिकी या फिर बौद्धिक विकास। तो इसे कहा जाता है मानव पारिस्थितिकी। और ये पूरा नेस्टेड मतलब पूरी एक सर्कल वाली जो संरचना ये किस तरीके से वर्क करती है, इसको भी हम पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए अभी अगले क्वेश्चन पर मूव करते हैं। देखो अगला क्वेश्चन हमें बोल रहा है नए लक्ष्यों की, नए लक्ष्यों की और ऊर्जा या उन आक्रामक लक्ष्यों को पुनः निर्देशित करना, ठीक है, नए लक्ष्यों की ऊर्जा या उन आक्रामक लक्ष्यों को पुनः निर्देशित करना जो अक्सर कलात्मक, बौद्धिक या सांस्कृतिक लक्ष्य होते हैं, कहलाते हैं। उदात्तीकरण, प्रतिकरण, संबंधन या फिर युक्तिकरण। तो यहाँ पर जो राइट आंसर है वो है उदात्तीकरण। ये चीज़ें कहलाती है उदात्तीकरण। अगले क्वेश्चन पर बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है निम्नलिखित में से, ठीक है, यहाँ लिखा हुआ है निम्नलिखित में से कौन सी एजेंसी भारत में स्कूली शिक्षा के लिए पाठ्यक्रम रूपरेखा तैयार करने के लिए उत्तरदायी है? तो पाठ्यक्रम रूपरेखा करिकुलम कौन तैयार करता है? करिकुलम तैयार करता है हमारा एनसीईआरटी। तो राइट आंसर यहाँ पर एनसीईआरटी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखो, तत्परता का नियम अधिगम से पूर्व की आवश्यकता पर प्रकाश डालता है। मतलब कि हमने थॉर्नडाइक के नियम पढ़े, अभ्यास का नियम, तत्परता का नियम, इसी तरीके से हमने पांच गौण नियम भी पढ़े, तीन मुख्य नियम भी पढ़े। तो तत्परता के पहले का जो है, मतलब यहाँ हमसे पूछा हुआ तत्परता का नियम अधिगम से पूर्व आवश्यकता पर प्रकाश डालता है। मतलब तत्परता के नियम के अकॉर्डिंग क्या होता है कि व्यक्ति को हमेशा तत्पर रहकर, एक्टिव रहकर चीज़ों को सीखना चाहिए। व्यक्ति के अंदर खुद से बढ़, आगे बढ़ने के लिए क्या होना चाहिए, एक तरीके का बोल सकते हैं कि मोटिवेशन होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर हमसे पूछा गया कि अधिगम के किस बात पर प्रकाश डालता है, तो ये डालता है परिपक्वता पर। क्या व्यक्ति उस चीज़ को सीखने के लायक भी है, क्या व्यक्ति मैच्योर हो चुका है किसी भी चीज़ को सीखने के लिए, क्या व्यक्ति सीखने के लिए तत्पर है। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा।
आगे बात करते हैं, देखो ये जो मैंने कल आपको पढ़ाया था मिलर का सिद्धांत, मैंने आपको बताया भी था कि 1956 में मिलर ने एक सिद्धांत दिया था जिसमें उन्होंने एलएसटी और, अ, शॉर्ट टर्म मेमोरी के बारे में बताया था, लॉन्ग टर्म मेमोरी और शॉर्ट टर्म मेमोरी के बारे में उन्होंने बताया था। तो वही वापस से एक क्वेश्चन और इसी के आ गया है जो मैंने आपको बताया था कि मिलर ने जो है एनकोडिंग रूप में, मतलब चीज़ों को किस तरीके से आप एनकोड करके याद कर सकते हैं, तो वही क्वेश्चन वापस से अगले सेट में भी पूछा हुआ है। उन्होंने एक नाम दिया था इस चीज़ को मैजिक नंबर। तो मैजिक नंबर क्या होता है यहाँ पर वो आपसे पूछा हुआ है क्वेश्चन। आप देखो चंकिंग पर, चंकिंग मतलब कि चीज़ों को समूह में याद रखना, ठीक है, हिंदी में बोले तो समूह में याद रखना। चंकिंग पर मिलर के सिद्धांत के अनुसार मैजिक नंबर क्या होता है? देखो अब यहाँ पर ऑप्शन है two plus minus three, nine plus minus one, five plus minus two या फिर सेवन प्लस माइनस टू। तो इन्होंने पूरा इस चीज़ के ऊपर रिसर्च किया था, फिर इन्होंने एक नंबर बताया था कि सेवन प्लस माइनस टू जो है एक मैजिक नंबर है। अब ये सेवन प्लस माइनस टू क्या बला है, तो इसको आप ऐसे समझो, आपने देखा होगा नॉर्मली हम हमारे फ़ोन पर पासवर्ड रखते हैं, कहीं पर भी पासवर्ड रखते हैं, तो हम नॉर्मली नंबर्स में पासवर्ड रखना ज़्यादा पसंद करते हैं। जैसे कि मेरा एक फ़ोन है, उसका पासवर्ड है वन टू थ्री फोर। तो नॉर्मली हर एक इंसान के दिमाग में ये जो नंबर वाली जो चीज़ होती है ना, ये बहुत ज़्यादा जल्दी स्टोर हो जाती है और ये चीज़ याद भी बहुत ज़्यादा जल्दी आ जाती है एज़ कंपेयर टू कि C W T Y P X ऐसा आप कुछ अक्षर रख लो, अल्फ़ाबेट रख लो, इसके कंपेरिजन में यदि आप नंबर रखते हो ना तो वो चीज़ आपको जल्दी याद आती है। तो मिलर ने पूरा इसके ऊपर रिसर्च किया था, फिर उन्होंने एक मैजिक नंबर दिया था जिसका नाम आप देख पा रहे हैं सेवन प्लस माइनस टू। अब ये सेवन प्लस माइनस टू क्या होता है, तो ये ये होता है, एक सेकेंड, ये लिखा हुआ है सेवन, ठीक है, और सेवन में से दो आप माइनस करेंगे तो कितना आएगा, पाँच, ठीक है, ये दो माइनस कर दिए। सेवन में यदि आप दो प्लस करेंगे तो कितना आएगा, नौ। तो व्यक्ति, उन्होंने एक थ्योरी दी थी, उन्होंने बोला था कि व्यक्ति जो अधिकतर नंबर है ना, या तो वो सेवन प्लस करता है या फिर सेवन में से दो माइनस करके सेव करता है। तो व्यक्ति की आप अधिकतर कोडिंग देखेंगे तो फाइव सेवन नाइन के डिजिट में ही वो अपने नंबर को कोड करता है। तो यही मिलर की थ्योरी है और चंकिंग का जो उन्होंने तरीका बताया था समूह में याद रखने का, वो इसी तरीके से बताया था और इन्हीं को उन्होंने घोषित किया था, मतलब बोला था कि सेवन प्लस माइनस टू एक प्रकार का मैजिक नंबर है। साथ में आप दो प्लस कर दो और साथ में दो कम कर दो तो पाँच सात नौ आपके लिए मैजिक नंबर है। ये पूरा आप बोल सकते हैं कि पूरा आपके माइंड के ऊपर रिसर्च करके बनाया गया है। तो जो हम देखते हैं ना कि उसमें पैसा लगाते हैं, क्या बोलते हैं उसे, लॉटरी के अंदर आप पैसा लगाते हो तो उसमें आप टिकट नंबर डालते हो, तो वो आप कुछ आइडिया लगा कर डालते हो कि हाँ ये मेरा लकी नंबर है, तो वो फाइव सेवन, ये जो seven plus minus two formula है ना, वहाँ पर भी वर्क करता है। क्वेश्चन देखिए, नृत्य प्रदर्शन के दौरान गार्डनर के किस प्रकार के, गार्डनर की थ्योरी की यहाँ पर बात की गई है, गार्डनर का बहुबुद्धि सिद्धांत। तो नृत्य प्रदर्शन के दौरान गार्डनर के किस प्रकार के बहुबुद्धिमत्ता का उपयोग किया जाता है, प्राकृतिक, अंतर्व्यक्तित्व बुद्धि, भाषागत बुद्धि या फिर शारीरिक गति संवेदी बुद्धि। अब आप देखो, आप डांस कर रहे हो, डांस कर रहे हो मतलब आपके शरीर के थ्रू, आपकी बॉडी के थ्रू कुछ एक्टिविटी हो रही है, तो ये किस प्रकार की गति कहलाएगी? बॉडीली काइनेस्थेटिक इंटेलिजेंस, शारीरिक गति संवेदी बुद्धि। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, इसी तरीके से अलग अलग भी होता है, जैसे भाषागत बुद्धि अलग होती है, अंतराव्यक्तित्व बुद्धि अलग होती है, प्राकृतिक बुद्धि अलग होती है। ठीक है, तो हमसे जो पूछा गया था नृत्य के लिए पूछा गया था। ठीक है, तो नृत्य में आपको कौन सी लगेगी बुद्धि? शारीरिक गति संवेदी बुद्धि, क्योंकि आपको हाथ पैरों से क्रिया करनी पड़ेगी तो आपकी शारीरिक गति लगेगी उसके अंदर। तो राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी है। आगे देखो, स्नायु ये न्यूरोटिज्म, न्यूरोटिज्म आपने सुना होगा, ये शायद हो सकता है स्नायु ये ना सुना हो। तो न्यूरोटिज्म आप देखते हैं बहुत सारे वीडियोस आते हैं न्यूरोटिज्म के ऊपर। तो जो न्यूरोटिज्म अनुभव में व्यक्ति को सर्वाधिक क्या अनुभव होता है, जब व्यक्ति को न्यूरोटिज्म की बीमारी हो जाती है तो उसमें व्यक्ति को किस प्रकार की फीलिंग आती है, कैसा उसका व्यवहार हो जाता है। ऑप्शन है अनियंत्रित प्रसन्नता, मतलब अनकंट्रोलेबल हैप्पीनेस, खुशी खुशी आती रहती है, मिश्रित भाव, मिक्स इमोशन, उच्च तनाव और घबराहट, और या फिर सकारात्मकता। तो आपने देखा है न्यूरोटिज्म में व्यक्ति जो रहता है उसको बहुत ज़्यादा टेंशन होती है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेस रहता है, बहुत ज़्यादा उसको घबराहट होती रहती है। ठीक है, तो राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी है। न्यूरोटिज्म या फिर स्नायु ये में व्यक्ति जो है बहुत ज़्यादा उच्च तनाव महसूस करता है और बहुत ज़्यादा घबराहट महसूस करता है। आगे देखो, एक शिक्षक के रूप में समस्याग्रस्त स्थिति में छात्रों की मदद करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है? बच्चे प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन में तो टीचर किस तरीके से बच्चों की मदद करेगा? इनाम देकर, दंड देकर, समस्या समाधान करके, हल करने के लिए इसी प्रकार की समस्या देकर। तो ऑप्शन क्या दिख रहा है यहाँ पर? सही ऑप्शन हमारे पास होगा डी, हल करने के लिए इसी प्रकार की समस्या देकर वो उस परेशानी को सुलझा सकता है। ठीक है, बच्चों की जो प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन क्रिएट हो गई उसको ख़त्म कर सकता है। तो right answer option number D है। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, बच्चे तकरीबन इस आयु से सहकर्मी समूह प्रभाव का अनुभव करना शुरू कर देता है। मतलब कि बच्चे तकरीबन कौन सी एज में, चार, पाँच, तीन या छः वर्ष में सहकर्मी समूह प्रभाव का अनुभव अ, अनुभव करना स्टार्ट कर देता है। मतलब अपने सहकर्मी, अपने साथियों का जो अनुभव है उसको अपने साथ जोड़ने लग जाता है। उसका साथी क्या कर रहा है, वो क्या कैसे काम कर रहा है, वो क्या कर रहा है, तो ये सारी चीज़ें बच्चों के दिमाग में कौन सी अवस्था में आने लग जाती है। मतलब अपने समूह को देखकर कार्य करने की इच्छा होना, ये कौन सी अवस्था में आती है? ये आती है तीन वर्ष में। ठीक है, जो हमारा प्रारंभिक बाल्यावस्था शुरू होती है उसको हम बोल सकते हैं अर्ली चाइल्डहुड स्टेज में, तीन वर्ष में। क्योंकि आपने देखा है ना, बच्चे किसी के घर में जाते हैं तो कुछ खिलौना देख लिया तो वो फिर घर आकर जिद करते कि मुझे भी वही चाहिए। तो ये जो अवस्था होती है, ये अवस्था होती है हमारी तीन वर्ष की अवस्था।
अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी चलन स्मृति, देखो फिर वही मेमोरी वाला क्वेश्चन आ गया है। तो जिस भी जिस भी व्यक्ति ने जो भी एग्जाम एग्जाम देने के लिए गया था उसने यदि मेमोरी के बारे में पढ़ा था तो तीन क्वेश्चन तो उसके यहाँ आसानी से सही हो जाने थे। निम्नलिखित में से कौन सी चलन स्मृति वर्किंग मेमोरी की विशेषता नहीं है? वर्किंग मेमोरी की विशेषता क्या नहीं है? इसमें रिहर्सल शामिल होती है या स्थायी होती है या सक्रिय है और इसमें जोड़-तोड़ शामिल है। हमसे पूछा क्या गया था कि वर्किंग मेमोरी जो हमारी कार्यकारी चलन स्मृति मेमोरी उसकी क्या विशेषता नहीं है। तो वर्किंग मेमोरी क्या होती है, जैसे कि अभी आप कुछ भी कार्य करें, अभी आप समझो कि खाना बना रहे हो, ठीक है, खाना बना रहे हो या एक्स वाई जेड कोई भी आप काम कर रहे हो, तो आपकी मेमोरी जो कार्य कर रही है उसको आपको कोई पर्टिकुलर इंस्ट्रक्शन नहीं देना पड़ रहा है। जैसे आपको चीज़ें पता है खाना बनाने में ये मसाला डलता है डलता है, आप हर दिन डालते हो, सुबह शाम खाना बनाते हो तो आप वही मसालों का प्रयोग करते हो, वही चीज़ें डालते हो, ठीक है। तो उसमें आपको extra short term memory, long term memory, immediate memory, ये सारी चीज़ें नहीं आएगी। बिल्कुल डेली रूटीन का कार्य, सुबह उठ के ब्रश करना, नहाना, इसमें आप कौन सा दिमाग लगाओगे, जो डेली करते हो उसी प्रकार का कार्य करोगे, तो उसकी क्या विशेषता नहीं है। तो यह एक स्थायी है, ये इसकी विशेषता नहीं है। यह एक्टिव है, इसमें मैनिपुलेशन शामिल है और इसमें रिहर्सल भी शामिल है। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी, कि यह परमानेंट है, ये चीज़ इसके बारे में वर्किंग मेमोरी के बारे में सही नहीं है। चलो आगे बात करते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा अधिगम का सबसे अच्छा वर्णन कर सकता है? चार स्टेटमेंट यहाँ पर है, आपको बताना है अधिगम के बारे में। शिक्षक को सुनने के माध्यम से ज्ञान और कौशल प्राप्त करने की प्रक्रिया अधिगम कहलाती है। मूल संस्मरण में तथ्यों व जानकारी प्राप्त करने की प्रक्रिया, पढ़ने और लिखने के लिए जानकारी इकट्ठा करना, या फिर अपने विचार, अनुभव, अध्ययन और इंद्रिय और साझाकरण के माध्यम से ज्ञान, कौशल और निपटान प्राप्त करने की प्रक्रिया। तो आपको एक ही चीज़ यहाँ पर सही दिख रही होगी जो कि है ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि पहले तो शिक्षक को सुनने के माध्यम से, तो अधिगम में सिर्फ शिक्षक का क्या काम, बच्चों की तो बात ही नहीं हुई यहाँ पर। फिर तथ्यों की जानकारी, सिर्फ जानकारी प्राप्त करना, ये चीज़ भी सही नहीं लग रही है। पढ़ने और लिखने की जानकारी इकट्ठा करना, ये चीज़ भी गलत है, क्योंकि पूरा जो एक्सप्लेनेशन है वो आपको ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है कि अपने विचारों, अनुभव, अध्ययन, इंद्रियों, मतलब वही सेंस, सेंसरी के माध्यम से, साझाकरण के माध्यम से ज्ञान, कौशल और निपटान प्राप्त करने की प्रक्रिया, यही चीज़ हमारी अधिगम होती है। तो राइट आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी होगा। चलिए, तो यहाँ पर हमने आज के सेशन में 15 क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं। कल आपकी लाइव क्लास हो सकती है, तो आप एक बार जाकर कम्युनिटी में जाकर ज़रूर चेक कर लें। संडे को आपकी स्पेशल क्लासेस रहती है, तो कल आपकी कौन-कौन सी क्लासेस किस-किस समय पर होगी आप कम्युनिटी बॉक्स में जाकर चेक कर लें। ओके, और यदि आप हमारे साइट से कोई भी कोर्स लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में जो आपको नंबर दिए गए उस नंबर पर आप कॉल करके हमारे सारे कोर्स परचेस कर सकते हैं। Okay, thank you for watching and comment करके ज़रूर बताना कि ये सेशन आपको कैसा लगा, और कोई भी डाउट आता है तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं ताकि उसे हम नेक्स्ट सेशन में डिस्कस कर सकें।